यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे दोनों हमेशा साथ-साथ रहते साथ-साथ खेलते, साथ-साथ खाते पीते, साथ-साथ नाते दोते नहीं, दोते नहीं, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया तो एक दिन वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते-खेलते उनमें से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला उसको कोई में गिर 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 और जोर जो उसे चीखने चिताने लग जिए उसको तैरना नहीं आता था अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आसपास में देखा, और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं देखा, जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए, और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी बंदी हुई थी, उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके प्ले में फैट दिया, और अपने दोस्त को बोला के पकड़ ले इसको, उसके दोस्त ने पकड़ा, और वो अपनी पूरी ताहत लगा करके पांगलों की तरह उसको खीचने लगा, खीचता रहा, खीचता रहा, खीचता रहा, अपनी पूरी जान लगा दी उसने, छोटे चे बच्चे ने, छे साल के, और तस साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था, खीचता खीचता और तब तक नहीं रुका, जब तक उसने अपने दोस्त को बचा दिया, जब तक वो ब दर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बटाई होगी जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और ये सब चीजे होई लेकिन मज़े की बात ऐसा कुछ भी नहीं हुआ मुझ अब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया बाकी गाउं वालों को बताया तो किसी ने विश्वास नहीं किया कुरे गाउं वालों ने और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी पानी से भरी हुई वो उठा सके तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाउं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाउं के सबसे समझदार मुज़ूर्गों में से एक और सब को लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कहरे है और फिस सारे गाउं वाले इक्टे हो करके उनके पास में गए और जा गर के बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप भी बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता हूँ बच्चा बता तो रहा है उसने कैसे किया बाल्टी को उठा गर के कुवे में फैका उसके दोस्त ने बाल्टी को बखड़ा उसने रसी को खीचा और अपने दोस्त को बचा लिया तो आपको पता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बता हूँ तो सारे गाउँवाले उनकी शकल देख रहा है फिर कुछ देर बाद बो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर बाया सवाल ये है कि वो ये क्यूं कर बाया कि उसके अंदर इतनी दाखत कहा से आई गो बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस टाइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता उने कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक की वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं जस बच्चे कोई प्रिय नहीं